नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। इंडियन जो बैंक है ना, उसमें अप्रेंटिसशिप के पदों पे भर्ती निकाली जा चुकी है। अगर आपने स्नातक पास किया हुआ है और अप्रेंटिसशिप के पदों पे भर्ती होना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इस वीडियो में जो है पूरी जानकारी हम देने जा रहे हैं, किस तरह से जो है फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप जानकारी देंगे और साथ ही साथ किस तरह से आपका सिलेक्शन होने वाला है, इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर की गई है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले आपको सर्च करना है easy to net dot com. तो फर्स्ट में ही आपको easy to net dot com का जो ऑफिशियल वेबसाइट है देखने को मिलेगा, इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। यहाँ पे लेटेस्ट जॉब में देखेंगे तो आपको जो है इंडियन बैंक अप्रेंटिसशिप रिक्रूटमेंट 2024 का लिंक मिलेगा, जिस पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे सभी जानकारी को आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, यहाँ से भी ये जानकारी को निकाल सकते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है यहाँ पे देखेंगे तो जो भी इनका ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी इंडियन बैंक का कैरियर सेक्शन होता है यहाँ पे आप आ जाएंगे, जहाँ पे जो भी करेंट ओपनिंग है, भर्ती चल रही है, इसकी सभी जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसमें देखेंगे तो अप्रेंटिसशिप के लिए 24-25 के लिए जो भर्ती है ना वो निकाली जा चुकी है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे इनका जो भी डिटेल्स नोटिफिकेशन है उसको भी जारी कर दिया गया है और ऑनलाइन आपको फॉर्म को भरना है तो यहीं से फॉर्म को भी भर सकते हैं। कैसे फॉर्म को भरना है वो बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा इसके बारे में बेसिक जानकारी को समझ लीजिए। सबसे पहले देखेंगे टोटल जो वैकेंसी है ना पंद्रह सौ है और दस सात से लेकर जो है इकतीस सात के बीच में अपना जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भर सकते हैं। ये जो है चेन्नई देख सकते हैं कि हेडक्वार्टर के लिए जो है इन्वाइट किया गया है, जो कि अलग अलग आप अपने राज्य में काम करना चाहते हैं तो आप अपने राज्य में भी फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो अलग अलग जो है स्टेट की वैकेंसी की जानकारी दी गई। जैसे बिहार की हम बात करें तो बिहार में जो है छिहत्तर पोस्ट है, कौन से कैटेगरी में कितना पोस्ट है इसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है। साथ ही साथ अदर भी स्टेट में आप देख सकते हैं कितनी भर्ती है। ठीक है, टोटल जो है पंद्रह सौ पदों पे आपका भर्ती होने वाला है। ध्यान रखेंगे जिस भी स्टेट के लिए अप्लाई करेंगे वहाँ का जो भी लोकल लैंग्वेज होता है वो आपको आनी चाहिए। यहाँ पे नीचे आएंगे तो बोला गया है कि सबसे पहले एज जो है एक सात दो हज़ार चौबीस के भी यहाँ पे आपका काउंट किया जाएगा और आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको भी इसी डेट पे काउंट किया जाएगा। कम से कम जो है बीस साल और अधिकतम जो है अट्ठाईस साल उम्र आपका होनी चाहिए, यानी कि बीस से लेकर अट्ठाईस साल के बीच में उम्र है। हालांकि आप एस सी एस टी हैं तो पाँच साल, ओ बी सी हैं तो तीन साल आपको छूट भी मिल जाएगा उम्र में। ठीक है, अपर एज में आपको छूट मिलेगा, लोअर में नहीं मिलेगा। उसके बाद हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया हुआ है किसी भी डिसिप्लिन से, हालांकि आपका ग्रेजुएशन जो है इकतीस तीन दो हज़ार बीस के बाद पास होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, बाकी आप नीचे आएंगे तो इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो है सिलेक्शन कैसे यहाँ पे होने वाला है। ठीक है, तो इसमें देखेंगे सबसे पहले सिलेक्शन के रिगार्डिंग हमें जानकारी दिया हुआ है कि आपका जो है ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप आपका होने वाले हैं। कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे देख सकते हैं, यहाँ पे जानकारी दिया गया है। टोटल जो है सौ यहाँ पे क्वेश्चन रहेंगे, सौ अंक मिलेंगे और इसका जो ड्यूरेशन है साठ मिनट का रहेगा। उसके बाद देखेंगे तो जो भी आपका लोकल लैंग्वेज प्रोफेंसी टेस्ट होता है वो कराया जाएगा। ये आपका इस तरह से सिलेक्शन होने वाला है। बाकी हम बात करें तो आपका जो अप्रेंटिसशिप होता है क्योंकि एक ट्रेनिंग होता है जो कि बैंक के माध्यम से आपको दी जाएगी, यानी कि बैंक में जो भी काम करना होता है वो आप सीखेंगे और साथ ही साथ आपको पैसे भी दिए जाएंगे। तो आपका जो है बारह मंथ का ये ट्रेनिंग होने वाला है, यानी कि अप्रेंटिसशिप होने वाला है। वन जॉब आपका जॉब के साथ ट्रेनिंग होने वाला है कि आपको बैंक में काम करना होगा और बैंक की जो भी काम है वो सीखना होगा, ठीक है। इसमें देखेंगे तो जो भी मेट्रो और अर्बन ब्रांचेज होंगे उसमें जो है पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ आपको देखने को मिलेगा और जो भी ग्रामीण और सेमी अर्बन ब्रांचेज है वहाँ पे आपको बारह हज़ार रुपये जो है पर मंथ स्टाइपेंड यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये आपका सैलरी है, मंथली के बेसिस पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे और भी जानकारी दिया गया जिसको चाहे तो पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपको जो है फॉर्म कैसे भरना है, ठीक है। तो फॉर्म भरने के लिए यहीं पे देखेंगे तो आपको Online Apply करने का जो लिंक है इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको जानकारी मिलेगा। यहाँ पे click here for new registration के बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ओके करना है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले आपको जो रजिस्ट्रेशन करना होगा तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले अपना जो भी फर्स्ट नेम है, कंफर्म फर्स्ट नेम है वो डालेंगे, यानी कि दो बार अपना फर्स्ट नेम डालना है। फिर यहाँ पे अपना जो भी मिडिल नेम है, कंफर्म मिडिल नेम है, लास्ट नेम है, कंफर्म लास्ट नेम है, वो आपको लिखना है। जैसे ये जानकारी लिखेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका जो फुल नेम है देखने को मिल जाएगा, यानी कि जो भी आपका मैट्रिक का सर्टिफिकेट है उसके अनुसार ही आपको जानकारी भरना है। बाकी यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको देना है, फिर मोबाइल नंबर को कंफर्म करना है। यहाँ पे कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपके पास है तो दे सकते हैं, हालांकि देना मैंडेटरी नहीं है, आप इसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना मेल आईडी, उसका जो भी डोमेन है वो बताएंगे। जैसे कि मेरा जीमेल है तो मैं जीमेल यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद मेल आईडी को कंफर्म करना है और उसके बाद कैप्चा को फिल करके आपको जो है सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा और आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके नंबर पे भी सेंड कर दिया जाता है। अब यहाँ पे आपको जो है फोटोग्राफ कैंडिडेट का अपलोड करना है और यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है। तो सबसे पहले फोटो का जो साइज रहेगा देख सकते हैं कि 20 से लेकर जो है 50 के बी के बीच में रहेगा। इसका जो डायमेंशन है उसको भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी हम सिग्नेचर की बात करें तो यहाँ पे देखेंगे 10 से लेकर 20 के बी के बीच में होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे सिग्नेचर को अपलोड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है कि फोटो को चूज करना है, यहाँ से अपना जो भी फोटो है उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको अपलोड कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर को भी आपको अपलोड कर लेना है और ध्यान रखेंगे जो भी आपका सिग्नेचर होगा कैपिटल लेटर में, ब्लॉक लेटर में नहीं होना चाहिए। जिस तरह से आप सिग्नेचर करते हैं उस तरह से होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको टिक भी करना पड़ेगा कि मैं अपना जो है फोटो यहाँ पे दे रहा हूँ, वैलिड फोटो है, वैलिड अपना सिग्नेचर है, ठीक है। इसको टिक करने के बाद आपको जो है नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो है कुछ बेसिक जानकारी देना होगा, जिसमें सबसे पहले आप जो भी स्टेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट का आपको सिलेक्शन करना होगा। जैसे कि मुझे बिहार के लिए अप्लाई करना है तो मैं यहाँ पे बिहार का सिलेक्शन कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे पूछ रहा है specified local language of the state, तो यहाँ पे बोल रहा है कि, कि क्या आप जो भी स्टेट का सिलेक्शन किए हुए हैं वहाँ का जो भी लोकल लैंग्वेज आपको पता है, तो यहाँ पे यस ही करना होगा। यहाँ पे देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज भी आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे बिहार से फॉर्म भरेंगे तो हिंदी या फिर उर्दू आपको आनी चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हिंदी का सिलेक्शन कर लेता हूँ। फिर यहाँ बोल रहा है कि kindly indicate medium of paper, यानी कि जो भी आपका एग्जाम होगा वो कौन से भाषा में लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे हिंदी इंग्लिश आपको देखने को मिलेगा, तो इसका ही सिलेक्शन करेंगे, ठीक है।
उसके बाद बोल रहा है कि क्या आपने दसवीं या फिर बारहवीं स्टैंडर्ड में जो भी आपका मार्कशीट है या फिर जो भी है उसमें आपने जो भी ऑफिशियल लैंग्वेज है उसको स्टडी किया हुआ है, यानी कि हिंदी का स्टडी किया हुआ है, तो आपको यहाँ पे यस ही करना होगा। फिर यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन देना होगा, जैसे कि आप कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, जैसे कि बिहार में जैसे गोपालगंज के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, यहाँ पे बेगूसराय के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से जो भी प्रीफरेंस है उसको दे सकते हैं कि आप जो है कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में अप्रेंटिसशिप के पदों पर काम करना चाहते हैं। फिर अपना जो भी कैटेगरी है उसको बताएंगे कि आप कौन से कैटेगरी से आते हैं, जैसे कि ओबीसी से हैं तो ओबीसी सिलेक्शन करेंगे, एससी एसटी हैं तो वो सिलेक्शन करेंगे। फिर यहाँ पे अपना जो सब कास्ट है वो लिखना होगा कि आप जो है कौन से जाति से आते हैं तो वो बता देंगे। फिर यहाँ पे sub caste should be mention in caste certificate, यानी कि आप जो भी कास्ट सर्टिफिकेट देंगे उस पर आपका जो सब कास्ट है कास्ट है वो मेंशन होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अगर आप विकलांग हैं तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, नहीं है तो सिंपल सा इसको नो करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको जो है ये सारे यहाँ पे जानकारी देखने को मिलेगा कि किसी प्रकार की एग्जामिनेशन में आप आ, ये नीड चाहते हैं इस चीज़ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि सब यहाँ पे आपका डिसेबल रहेगा। यहाँ पे देखिए अगर आपको आ, किसी प्रकार की स्पेसिफिक डिजेबिलिटी का लाभ लेना है तो आप यहाँ पे यस करके ले सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। जहाँ पे डिसेबल है वो तो आपको नहीं भरना है, लेकिन जो इनेबल है उसको भरना है। अगर यहाँ पे उन्नीस सौ चौरासी वाला राइट में अगर आपके फैमिली मेम्बर में किसी का कोई कुछ प्रॉब्लम हुआ था, मतलब डेथ किए थे, तो आप यहाँ पे यस करके जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। अगर यहाँ पे आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं तो आप यहाँ पे यस करके बता सकते हैं, नहीं है तो नो करेंगे, ठीक है। अगर आपको उम्र में छूट चाहिए, जैसे कि मान लीजिए डाइवोर्ड वुमेन है, सॉरी डिवोर्स वुमेन है, या फिर वुमेन जुडिकली है, तो आप यहाँ पे ले सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे नो करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो भी नेशनलिटी है वो बताना है कि आप इंडियन हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी N T S registration number है, अब ये क्या होता है, देखिए आपको जो है यहाँ पे एन ए टी एस, ठीक है, ये सर्च करना है। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे स्टूडेंट का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टूडेंट के बटन पे क्लिक करके अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो करना है। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे लॉगिन करके उसकी जो जानकारी है, यानी कि जो भी एन ए टी एस का जो I D है उसको आप दे सकते हैं। इसका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है कहेंगे तो हम अलग से वीडियो ला देंगे या फिर बहुत सारे यूट्यूब वीडियो है उसको देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो भी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको यहाँ पे देना होगा, मैंडेटरी है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टेट विच सेंटर एग्जाम आप बिलोंग कहाँ से, मतलब कौन से स्टेट में आप सेंटर अपना लेना चाहते हैं। उसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर का प्रेफरेंस भी आप दे सकते हैं कि बिहार से हम सिलेक्शन कर रहे हैं तो बिहार में कौन से सेंटर आप लेना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको डालेंगे। फिर यहाँ पे आप जेंडर बताएंगे कि मेल है कि फीमेल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप ट्विंस ब्रदर या सिस्टर है तो बता सकते हैं, नहीं तो इसमें नो करेंगे। अगर ट्विन है तो जेंडर बताएंगे, नहीं है तो छोड़ देंगे उसको, ठीक है। अब यहाँ पे अपना जो भी मैरिटल स्टेटस है बताना है कि आप मैरिड हैं कि अनमैरिड है, इस यहाँ पे जानकारी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे फादर का नेम, मदर का नेम, अपने जीवन साथी का शादीशुदा है तो जीवन साथी का नाम भी दे सकते हैं। उसके बाद जो भी अपना एड्रेस है उसको यहाँ पे फिलअप करना है, ठीक है।
यहाँ पे अपना जो भी स्टेट है उसका भी सिलेक्शन आपको कर लेना है जहाँ से आप आते हैं पिन कोड के साथ। अगर आपका जो भी क्रॉसपोंडेंस एड्रेस है और परमानेंट एड्रेस है दोनों सेम है तो आप यहाँ पे टिक कर देंगे, दोनों सेम हो जाएगा। अलग अलग है तो अलग अलग जानकारी भरेंगे। अगर यहाँ पे जीएसटी इनवॉइस लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, बता दें कौन से एड्रेस पर लेना चाहते हैं तो अपने हिसाब से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपया जो है एप्लीकेबल जो पेमेंट है वो करना होगा। आपके कैटेगरी के अनुसार जो यहाँ पे पेमेंट करना है तो ये पेमेंट आपको करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे वैलिडेट योर डिटेल्स के बटन पर क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे अपना जो भी क्वालिफिकेशन का डिटेल्स है आपको भरना है, जैसे कि एक सात दो हज़ार चौबीस तक अपना जो भी क्वालिफिकेशन आपने कंप्लीट किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर देखेंगे आपने जो है ग्रेजुएशन बताया गया है कि आप जो है आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस किससे पास किए हुए हैं तो उसका सिलेक्शन करेंगे। हालांकि किसी भी स्ट्रीम से पास किए हुए हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे डेट ऑफ पासिंग आपको बताना होगा जो कि आपको सर्टिफिकेट पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो भी आपका परसेंटेज ऑफ मार्क्स है, यानी कि आप कितने परसेंट अंक प्राप्त किए हुए हैं वो बताएंगे। और यहाँ पे अपना जो भी क्लास है बताएंगे कि आप फर्स्ट क्लास, सेकेंड क्लास या फिर पास क्लास से हैं तो बताएंगे, ठीक है। उसके बाद अदर कोई क्वालिफिकेशन की जानकारी देना है तो आप यहाँ पे उसको लिख सकते हैं मैनुअली, उसका जो भी डेट ऑफ पासिंग है, परसेंटेज है और ग्रेड है आप यहाँ पे बता सकते हैं। यहाँ पे बोला गया है कि अपना जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन उसको कंप्लीट करने के बाद कभी भी आपने जो है ट्रेनिंग लिया हुआ है बारह मंथ है तो देख लीजिएगा आपका जो भी कंडीशन होगा आप यहाँ पे यस करिएगा या फिर नो करिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्क अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, यहाँ पे यस करेंगे तो आपको बताना होगा, नहीं है तो यहाँ पे सीधे आप नो करेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी लैंग्वेज की जानकारी है, जैसे कि मान लीजिए आप हिंदी रीड कर लेते हैं, राइट कर लेते हैं, स्पीक कर लेते हैं तो उसकी जानकारी बता सकते हैं जो कि नेसेसरी है। फिर यहाँ पे अपना दूसरा लैंग्वेज लिखेंगे, उसको रीड राइट करते हैं तो बता सकते हैं। फिर तीसरा लैंग्वेज यहाँ पे लिखेंगे, इसको भी आप यहाँ पे ठीक कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपको लैंग्वेज आता है। उसके बाद इसको भी यहाँ पे वैलिडेट करना है और सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपने जो भी फॉर्म भरते समय जानकारी दिया हुआ है उसका जो है प्रीव्यू यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिसको आप चेकआउट कर लेना, ठीक है। चेकआउट करने के बाद यहाँ पे आपको जो है एग्री करना है और एग्री करने के बाद यहाँ पे टिक करेंगे और टिक करने के बाद कंप्लीट रजिस्ट्रेशन बटन के बटन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे ओके करेंगे तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। लेकिन अब यहाँ पे जो भी अपना लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो आपको अपलोड करना है, जो कि व्हाइट पेपर पे अपना जो भी लेफ्ट थंब है उसको इंप्रेस करके आपको स्कैन करके अपलोड करना है। और यहाँ पे हैंड रिटन जो डिक्लेरेशन है वो भी आपको यहाँ पे अपलोड करना है। इसका जो गाइडलाइन है आप यहाँ पे देखेंगे तो बताया गया है कि जो भी आपका हैंड रिटन डिक्लेरेशन होना चाहिए वो जो है इंग्लिश में आपको राइटिंग करना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। स्टैंडर्ड जो भी आपका हैंड राइटिंग होता है उसमें ही आपको खुद की राइटिंग से लिखना होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो साइज है ना पचास के बी से लेकर सौ के बी के बीच में होनी चाहिए, जेपीजी अब में आप इसको अपलोड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे हम बात करें कि आपका जो भी थंब इंप्रेशन है उसकी भी जानकारी दी गई है कि किस तरह से आपको अपलोड करना है और इसका जो साइज है वो भी यहाँ पे बता दिया गया है, ठीक है। तो ऊपर आएंगे तो आपको जो है साइज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो इसका भी आप देख लेंगे यहाँ पे बीस से लेकर जो है पचास के बी के बीच में आपका जो भी लेफ्ट थंब इंप्रेशन का साइज होनी चाहिए वो होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपलोड करना है। अब यहाँ पे आ, सबसे पहले तो आपके पास स्टैम्प होगा तो उससे आप सिग्नेचर अपना जो हैंड सॉरी थंब इंप्रेशन है वो दे दीजिएगा, उसको यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। यहाँ पे हैंड डिक्लेरेशन जो है आपको नोटिफिकेशन में ही देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद जो आपको नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड करना है, जिसमें आपको सभी जानकारी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप चौदह नंबर पेज पे आएंगे तो आपको यहाँ पे जो भी हैंड रिटन डिक्लेरेशन का फॉर्मेट है आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आई से लेकर यहाँ पे अपना नाम लिखना है और बाकी यहाँ तक जिस तरह से लिखा हुआ है ना उस तरह से आपको यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक टाइप करिएगा, बीच में अपना नेम लिखिएगा और इसको जो है स्कैन करके आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। उसके बाद कैप्चा को फिल करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है पेमेंट करना होगा, तो जो भी आपका एप्लीकेबल पेमेंट होगा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद कैप्चा को फिल करेंगे, सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ओके का बटन आएगा। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट गेटवे पे आपको भेज दिया जाएगा, जहाँ पे credit card, debit card, internet banking, wallet, cash, QR code, जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट करेंगे, आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो फॉर्म को भरना है। बाकी अप्रेंटिसशिप का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके लिए आप वीडियो कहेंगे तो हम वीडियो ला देंगे, आपको बता देंगे किस तरह से उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। बाकी यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो है, उसको भी आप वॉच कर सकते हैं।